छत्तीसगढ़ congress में हार के बाद लगातार प्रत्याशियों के इस्तीफे सामने आ रहे हैं। mahant ram sundar das जी ने इस्तीफा दे दिया, इस वक्त हमारे साथ है। आचार्य जी, क्यों इस्तीफा दिया, क्यों आपको निर्णय ऐसा लेना पड़ा?
मैं congress का एक समर्पित सिपाही रहा और मैं देखा कि इस चुनाव में congress बहुत विश्वास कर मुझे raipur दक्षिण विधानसभा क्षेत्र से प्रत्याशी बनाया। सभी कार्यकर्ताओं, सभी वरिष्ठों ने मिल करके एक साथ मेहनत किए, लेकिन परिणाम बहुत दुखद रहा और इतने पिछड़े प्रदेश में सबसे ज़्यादा अंतर से जीतने का, हाँ, वोटों के अंतर से हैं, इस raipur दक्षिण विधानसभा क्षेत्र में congress पराजय का सामना करना पड़ा। तो मैंने नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए पार्टी से इस्तीफा दिया हूँ, क्योंकि मेरे प्रत्याशी बनने से आज तक का सबसे ज़्यादा अंतर से पार्टी ने इस सीट को हारा है। नैतिक जिम्मेदारी मैं लेते हुए पार्टी से इस्तीफा दिया हूँ,
लेकिन इस सीट में तो लगातार हार का सामना करना पड़ता रहा है, ये आठवीं हार है, तो आपने ऐसा क्यों समझा कि आपकी वजह से हार हुई? ये तो, अ, समीकरण कुछ बन गए, तो आपने अपने ऊपर जी नैतिक जिम्मेदारी क्यों ली?
क्योंकि आज तक के सबसे ज़्यादा अंतर से जीतने का आ, आ, इस विधानसभा से भाजपा जीता है और congress सबसे आ, पीछे रही है। तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि इस चूँकि प्रत्याशी पार्टी मुझे बहुत विश्वास साथ बनाया था, प्रत्याशी मैं था और आ, मेरे प्रत्याशी रहते हुए पार्टी इतने अंतर से जो हारी है, इसलिए मेरा नैतिक जिम्मेदारी बनता भी है।
नहीं, लेकिन नैतिक जिम्मेदारी अगर बनती भी है तो आदमी ये देखा जाता है कि हार के बाद पद से इस्तीफा देता है। आपने पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दिया, तो इसकी क्या वजह है?
पहली बात तो यह है कि हाँ, congress पार्टी का मेरे पास कहीं कोई दायित्व नहीं है। मैं प्रत्याशी रहा और मेरे प्रत्याशी रहते हुए पार्टी ने इस सीट को हारा है, इतने लंबे अंतर से हारा है और पार्टी बहुत विश्वास करके मुझे प्रत्याशी बनाया तो उनके विश्वास में खरा नहीं उतर पाया।
अब क्या, चूंकि आपने प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दिया इसलिए यह प्रश्न मैं कर रहा हूं कि क्या किसी अन्य दल में या भारतीय जनता पार्टी में किसी अन्य दल में जाने की कोई विचार है आपकी?
मेरे अभी कहीं कोई विचार नहीं है। मैं मठ मंदिर का सेवा कर रहा हूँ, करता रहूँगा।
तो आगे क्या करेंगे?
मठ मंदिर सेवा, भगवान सेवा करता रहूँगा, कर रहा हूँ मैं।
नहीं, लेकिन जनसेवा भी आपने किया,
निश्चित रूप से मुझे congress पार्टी ने अवसर दिया। मैं दो बार विधायक रहा, संस्कृत बोर्ड में अध्यक्ष रहा, गौ सेवा का अध्यक्ष रहा। इसके रहते हुए मैं जन सेवा भी किया हूँ। जितना हो पाए गौ जन सेवा मैं मठ मंदिर के आ, से जुड़ करके करता रहूँगा।
आगे मतलब आप प्रत्यक्ष रूप से जनसेवा नहीं करेंगे, आपको किस रूप में हम देख पाएंगे?
वैसे आज तो मैं congress पार्टी नैतिक जिम्मेदारी देते हुए इस्तीफा दिया है, त्यागपत्र दिया है और भविष्य में मठ मंदिर का मैं सेवक हूँ और यहाँ से जुड़ करके रह करके मैं इस रूप में जनसेवा करता रहूँगा।
तो मठ मंदिर से जुड़कर जनसेवा करते रहेंगे और आगे किसी दल में जाने की कोई विचार नहीं है, ये कहते हुए mahant ram sundar das जी नजर आ रहे हैं। कैमरामैन इकराम कुरैशी के साथ गौरव शर्मा, INH24x7 raipur.